दोस्तों बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर का जो notification है उसको यहाँ पर जारी किया गया है, जिसके लिए दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो आपको यहाँ पर ऑनलाइन मोड से ही दोस्तों अप्लाई करना होगा। दोस्तों अगर हम लास्ट डेट की बात करें तो 5 नवंबर 2023 तक आप यहाँ पर देख सकते हैं, 5 नवंबर 2023 तक आप यहाँ पर ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। और मजे की बात दोस्तों ये है कि ऑल इंडिया लेवल से सभी कैंडिडेट दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों भारत के किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नीचे यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है। अगर आप सेलेक्ट होंगे लेवल 6 के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी दोस्तों। और टोटल जो वैकेंसीज हैं 1275 यहाँ पर टोटल वैकेंसीज निकाली गई हैं दोस्तों। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो भारत के नागरिक आप होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं, पुरुष अप्लाई कर सकती हैं, पुरुष अप्लाई कर सकते हैं, महिलाएं भी अप्लाई कर सकती हैं और जो थर्ड जेंडर आते हैं दोस्तों वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो अगर ग्रेजुएशन है, आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है दोस्तों तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। और आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो 1 अगस्त 2023 को दोस्तों काउंट की जाएगी और आपकी जो एज है वो भी यहाँ पर 1 अगस्त 2023 को काउंट की जाएगी। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सामान्य कोटि के पुरुष आते हैं उनको 20 साल उनकी कम से कम एज होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा उनकी 37 तक एज होनी चाहिए। और इस तरीके से जो सामान्य कोटि की महिलाएं आती हैं उनकी एज 20 साल तो कम से कम होनी चाहिए और 40 साल ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, वो अप्लाई कर सकती हैं दोस्तों। इस तरीके से पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो पुरुष और महिलाएं आती हैं उनके लिए 20 साल जो है कम से कम एज होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 40 ईयर्स तक उनकी एज आती है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के जो पुरुष और महिलाएं हैं और जो थर्ड जेंडर है उनके लिए 20 साल कम से कम एज रखी गई है और ज़्यादा से ज़्यादा 42 इयर्स तक उनकी एज आती है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको यहाँ पर चेकआउट करना है दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है तो इसके लिए फिजिकल भी यहाँ पर होने वाला है। तो देख लीजिए यहाँ पर आपकी हाइट देखी जाएगी, चेस्ट देखी जाएगी, वजन आपका वेट देखा जाएगा। और ये, ये जो चेस्ट है दोस्तों ये ओनली मेल्स के लिए यहाँ पर बताया गया है, ओनली मेल्स के लिए ही ये होता है दोस्तों। और इसके अलावा थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करें, नीचे स्क्रॉल होने के बाद दोस्तों कुछ और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देख लेते हैं दोस्तों। आपका यहाँ पर जो है एग्जाम यहाँ पर होने वाला है तो वो आप इसकी डिटेल वगैरह यहाँ पर आप देख सकेंगे। थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद दोस्तों किस तरीके से आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इनकी वेबसाइट के ऊपर आपको जाना होगा। मैं अभी आगे चलकर आपको बताऊंगा दोस्तों। सबसे पहले देखिए जो वैकेंसीज 1275 जो वैकेंसीज हैं उनको यहाँ पर किस तरीके से बांटा गया है। अनुसूचित जाति वालों के लिए 275 रखी गई हैं वैकेंसीज, अनुसूचित जनजाति वालों के लिए 16 रखी गई हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 238 यहाँ पर वैकेंसीज रखी गई हैं, पिछड़ा वर्ग के लिए 107 वैकेंसीज रखी गई हैं, पिछड़े वर्गों की महिलाओं के लिए 82 vacancy है। आर्थिक रूप से कमज़ोर जो वर्ग है उनके लिए भी यहाँ पर 111 वैकेंसी है और ट्रांसजेंडर वालों के लिए दोस्तों पाँच वैकेंसी है। इस तरीके से बारह सौ पचहत्तर वैकेंसीज को यहाँ पर बांटा गया है, वो आप यहाँ पर चेकआउट करेंगे दोस्तों। दोस्तों जो बिहार के जो रहने वाले हैं, बिहार के जो निवासी हैं, उनके लिए यहाँ पर जो कैटेगरी है दोस्तों वो उसका फ़ायदा जो है वो ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों बिहार से अगर आप किसी अदर स्टेट से हैं तो आप अगर आपकी अगर कैटेगरी भी आती है तो यहाँ पर आपको जनरल में ही दोस्तों आपको अप्लाई करना होगा, यानी अनरिजर्व में आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वेबसाइट बताई गई है, अभी मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख लीजिए जो फीस है, फीस यहाँ पर राज्य के जो मूल निवासी हैं, सभी कोटि की जो महिलाएं हैं और जो थर्ड जेंडर हैं उनके लिए फोर हंड्रेड रुपीज़ फीस है, चार सौ रुपये फीस है। और बाकी इसके अलावा जो भी लोग बाकी आते हैं उनके लिए सात सौ रुपये फीस है, ठीक है। और ये किस तरीके से आपको पे करनी है तो नेट बैंकिंग से आप कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से आप कर सकते हैं। ये पेमेंट के मोड्स बताए गए हैं किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, किस तरीके से आपको फ़ीस पे करनी है और किस तरीके से आपको अप्लाई करना है वो आप यहाँ पर देख लीजिए। B P S S C dot B I S B I H dot N I C dot in पर आपको जाना होगा अप्लाई करने के लिए। वहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार तेईस जो है इसके रिलेटेड में लिंक मिलेगा दोस्तों, और लिंक पर जाकर आप ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जब आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी अगर आपको फिलअप करनी है, अपना फ़ोन नंबर वगैरह जो फिलअप करना है वो दोस्तों आप वैलिड ही यहाँ पर फिलअप करोगे, ताकि नेक्स्ट आने वाले टाइम में कुछ भी अगर इनकी तरफ से कम्युनिकेशन कम्युनिकेट किया जाता है तो वो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के थ्रू ही जो है वो कम्युनिकेशन होने वाला है, ठीक है दोस्तों। होप करता हूँ सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.